अस्सलाम वालेकुम dear learners and potential entrepreneurs and entrepreneurs, welcome in the video. और वीडियो बहुत अहम है क्योंकि हम बात करने वाले हैं Price की। Price is a really sensitive issue. चाहे आप किसी इंक्यूबेशन सेंटर में बैठे हुए अपने आइडिया को डेवलप कर रहे हैं, चाहे आप मार्केट को हिट करने वाले हैं, चाहे आपको अपना बिज़नेस करते हुए एक दो साल गुजर चुके हैं, चाहे आप अपने बिज़नेस को ग्रो करना चाहते हैं, और चाहे आप एक बहुत बड़ी कॉरपोरेशन या एक फर्म चला रहे हैं, Price is a sensitive issue. एक बात याद रखिए कि हमने आपसे जितने भी पीस के बारे में बात की कि वो प्रोडक्ट है, वो Price है, वो प्लेस है, वो प्रमोशन है, वो पीपल है, वो फिजिकल एविडेंसेस हैं, आपके प्रोसेसेस हैं, जितने भी इस फ्रेमवर्क के अंदर पीस आते हैं ज़्यादातर में कॉस्ट इन्वॉल्व होती है। Price वाहिद एक ऐसा सोर्स है जो सोर्स ऑफ रेवेन्यू होता है, यानी ये आपके लिए रेवेन्यू जनरेट करता है। Price पे बात करने से पहले हम Price की कुछ डेफिनेशंस देख लेते हैं। मिसाल के तौर पे अगर आप एक जर्नल डेफिनेशन देखना चाहें Price की, तो Price की जर्नल डेफिनेशन ये होती है, the amount of money which is required and given in payment for buying something including product, service और एक्सपीरियंस। जैसे कि हमने आपसे कहा था कि आप प्रोडक्ट, सर्विस या कोई भी एक्सपीरियंस बेच सकते हैं, तो इसको आपसे ख़रीदने के लिए, यानी इसकी ऑनरशिप बायर को ट्रांसफ़र करने के लिए जो अमाउंट पे की जाती है उसको हम Price कहते हैं। अगर आप ऑनलाइन सोर्सेज में जाके बिजनेस डिक्शनरी डॉट कॉम में देखें तो Price की डेफिनेशन बिजनेस डिक्शनरी ने इस तरह से दी हुई है, a value that will purchase a finite quantity, weight और other measure of good और सर्विसेज। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप बिरयानी का चने एक ठेला ही लगा रहे हैं तो एक प्लेट की क्या अमाउंट होगी, कितने की वो बिकेगी, ये आपने डिसाइड करना है और यही आपका सोर्स ऑफ रेवेन्यू होगा। यही वो Price होगी जिसमें आपकी कॉस्ट भी होगी और यही वो Price होगी जिसके अंदर आपका प्रॉफिट मार्जिन भी होगा। Price हमेशा सेंसिटिव रही है इस हवाले से कि जब आप अपनी प्रोडक्ट या अपना एक्सपीरियंस या अपना सर्विस डिज़ाइन करके कस्टमर के सामने ले आते हैं तो कस्टमर्स की क्वांटिटी, उसके फीचर और उसके डिस्प्ले के बाद नेक्स्ट जिस चीज़ में इंटरेस्टेड होता है, और सम टाइम अगर वो बहुत ही Price कॉन्शियस है तो पहले जिस चीज़ में इंटरेस्टेड होता है वो होती है Price. इन अदर वर्ड्स, सभी किताबों में ये लिखा है कि consumers quickly process the price information. एक कंज्यूमर के लिए Price सबसे ज़्यादा अहम आ, मसला होती है, because उसने अपने पॉकेट में से पैसे निकाल के आपको देने होते हैं और आपसे आपकी प्रोडक्ट, सर्विस या एक्सपीरियंस की ऑनरशिप लेनी होती है।
कंज्यूमर Price को कंसिडर करते हुए बहुत से रेफरेंसेस, बहुत सी चीज़ों से कंपेयर कर रहा होता है। फॉर एग्जांपल, अगर आपका कंज्यूमर आपसे कोई प्रोडक्ट, आपका कस्टमर आपसे कोई प्रोडक्ट बाय करना चाहता है और इससे पहले उसने इस तरह की कोई चीज़ ख़रीद रखी है, तो वो ज़रूर कंपेयर करेगा। Uh, मिसाल के तौर पे if this is a pointer और ये पॉइंटर मैं पहले किसी और शॉप से ले चुकी हूँ और अब मैं आपसे लेना चाहती हूँ, तो मेरी जो लास्ट परचेज़ है मैं उससे इसको ज़रूर रेफ़र करूँगी। नंबर वन कि मैंने कितने की ली थी, कितने अरसे पहले ली थी और इसकी क्या क्वालिटी थी और क्या इसकी वारंटी गारंटी भी कोई है या नहीं है। उसके अलावा कंज्यूमर जिसे रेफरेंस करता है that is the market survey. अगर ख़ास तौर पर आप किसी ऐसी मार्केट में आपने अपनी दुकान खोली है, अपनी आउटलेट खोली है जिसमें आप जैसी मल्टीपल प्रोडक्ट्स अवेलेबल हैं, तो कंज्यूमर आपसे बाय करने से पहले मार्केट का सर्वे ज़रूर करेगा और ज़रूर देखेगा कि आपके जैसी जो प्रोडक्ट है आपके कंपेटिटर्स उसको किस Price पर बेच रहे हैं, क्या आपकी Price एक गुड Price है। लाइकवाइज फॉर्मल कम्युनिकेशन के थ्रू जो Price कम्युनिकेट की जाती है, और बाय फॉर्मल I mean कि आप जो एडवर्टाइज करते हैं, आपने कहीं डिस्प्ले कर रखा है, आपने कहीं आ, कोई बिलबोर्ड डिस्प्ले किया है, या आप रेडियो के ऊपर कोई अपना मैसेज दे रहे हैं, या टेलीविज़न पर इवन कमर्शियल चल रही है, या केबल के ऊपर आपकी कोई कमर्शियल चल रही है और आप उसमें कोई Price क्लेम कर रहे हैं, तो ये एक फॉर्मल कम्युनिकेशन है जो आप कस्टमर से कर रहे हैं। क्या ऐसा है कि जो Price आपने ऐड में कम्युनिकेट की, जब वो स्टोर्स में आए तो स्टोर्स में भी उनको वही Price या वही डिस्काउंट्स मिली या नहीं मिली? कस्टमर Price को इस तरह से भी कंपेयर करता है कि वो अपने इनफॉर्मल सोर्सेज से, मिसाल के तौर पर उसका जो रेफरेंस ग्रुप है, उसके जो दोस्त अहबाब हैं, अ, मैंने ये पॉइंटर बाय किया, मुझे ये पॉइंटर बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छी Price में लगा, तो मैंने अगर इसको किसी और को रिकमेंड कर दिया है, तो जब वो बाय करने के लिए जाएगा तो उसके जहन में मेरी बताई हुई इंफॉर्मेशन, Price और फीचर्स ज़रूर होंगे। सो इनफॉर्मल सोर्सेज अपने ग्रुप्स यहाँ वहाँ से सुने, और इसमें ख़ास तौर पे ऑनलाइन सोर्सेज, ख़ास तौर पे ऐसी चीज़ें जो कि बार बार बाय नहीं होती, जिसमें हाई इन्वॉल्वमेंट होती है कस्टमर, जिसको हम हाई इन्वॉल्वमेंट प्रोडक्ट्स कहते हैं, कैमरा हो गया, मोबाइल हो गया, तो उसके लिए आप ऑनलाइन ज़रूर जाते हैं और जाके उसके रिव्यूज़ भी पढ़ते हैं, उसकी प्राइसेस भी मल्टीपल ऑनलाइन स्टोर्स पे चेक करते हैं। सो ये भी आपका एक रेफरेंस बन जाता है। इसके साथ साथ कंपेटिटर्स Price भी एक बहुत अहम रेफरेंस होता है। यही पॉइंटर आपका कंपेटिटर किस Price पे और कहाँ बेच रहा है, यही pointer competitor B, competitor C कितनी की बेच रहा है, किस वारंटी गारंटी के साथ बेच रहा है, और प्लस आपका क्या यूनिक सेलिंग प्रपोजिशन है आपकी Price के अंदर।
और at the end expected future price भी हमारे जहन में होती है। बाज़ औक़ात कंज्यूमर किसी प्रोडक्ट को बल्क में आपसे परचेज़ करने के लिए तैयार हो जाता है because उसको ये लगता है कि आने वाले वक्तों में ये Price और बढ़ जाएगी। इन अदर वर्ड्स और भी सोर्सेज हो सकते हैं, ये रेफरेंसेस हैं जो कंज्यूमर अपने माइंड में कंपेयर कर रहा होता है जब वो आपकी Price को एवेलुएट कर रहा होता है। एक बात याद रखिए, जहां हमने कहा कि price is really very important because price आपका सोर्स ऑफ रेवेन्यू है, Price ही कस्टमर को अट्रैक्ट करेगा, ख़ास तौर पर पाकिस्तान जैसी इकोनॉमी जिसमें कस्टमर्स Price सेंसिटिव हैं because हमारी पर कैपिटा इनकम काफ़ी कम है। सो Price सेंसिटिव कस्टमर्स के लिए तो Price और ज़्यादा अहम हो जाती है। सो आपकी जो प्रोडक्ट फीचर्स हैं बाज़ औक़ात वो बहुत कभी पीछे चले जाती हैं, Price आगे आ जाती है। ये बात याद रखिएगा, price is an indicator of quality. ये भी बहुत से रिसर्च आर्टिकल्स में आया है। एक बहुत इंटरेस्टिंग रिसर्च की गई कि same burger with one dollar price कुछ कस्टमर्स को ट्राई करवाया गया और थोड़ी देर के बाद सेम वही burger with high price same customers को ट्राई करवाया गया और फिर उनके कमेंट लिए गए कि which one was more tasty. लोगों ने, ज़्यादातर कस्टमर्स ने जिस बर्गर की Price हाई पे की हुई थी उसके बारे में लिखा कि it was more tasty और वो ज़्यादा जूसी था, वो ज़्यादा सॉफ्ट था, वो ज़्यादा फ्रेश था और जो दूसरा बर्गर है वो इतना फ्रेश नहीं था। Whereas the burger was the same, product was the same. Experience कहाँ डिफरेंट हुआ? Because of the price. ये साइकोलॉजी थी कस्टमर uh, की कि उसको ये लगा कि चूँकि उसने Price ज़्यादा पे की है इसलिए प्रोडक्ट भी बेहतर होगी। बहुत सी ऐसी प्रोडक्ट्स जब आप मार्केट में परचेस कर रहे होते हैं, अगर प्रोडक्ट ए की Price बहुत ज़्यादा है और प्रोडक्ट बी की Price जो बिल्कुल सिमिलर प्रोडक्ट है, सिमिलर फीचर क्लेम कर रही है, लेकिन उसकी Price बहुत लो है, तो हम फिर और अपने माइंड में एक जहन बना लेते हैं कि शायद ये प्रोडक्ट प्रोडक्ट ए से ज़्यादा अच्छी नहीं है, इसकी क्वालिटी लो है, ये एक सब स्टैंडर्ड प्रोडक्ट है। So in other words, price is a very important topic. Price आपका सोर्स ऑफ रेवेन्यू भी है, Price आपके कस्टमर को अट्रैक्ट भी करता है, Price आपका सोर्स ऑफ कंपटीशन भी है और Price आपकी प्रोडक्ट के लिए एक सोर्स ऑफ क्वालिटी भी है, वो क्वालिटी भी कम्युनिकेट करता है आपके कस्टमर्स को। अगर आपने टेलीविज़न शोज़ देखे हों जिसमें कि बहुत से यंग एंटरप्रेन्योर्स आते हैं और वो सीड मनी के लिए अपने आइडियाज़ को प्रेजेंट कर रहे होते हैं, उसमें जितने भी एंजल इन्वेस्टर्स बैठे होते हैं उनका सबसे मेन कंसर्न यही होता है, हमें बताइए कि आप Price क्या चार्ज करेंगे और इस Price के अंदर से प्रॉफिट मार्जिन कितना होगा। So price is an important topic. Price के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है और यंग एंटरप्रेन्योर्स के लिए तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है because product हमारी बहुत अच्छी डेवलप हो जाती है और हमें ये अंदाज़ा नहीं होता कि हमने प्रोडक्ट की Price किस तरह से चार्ज करनी है। Price के लिए क्या स्ट्रैटेजीज़ हैं?
Price के क्या ऑब्जेक्टिव्स होते हैं, Price वॉर में जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए, इसके लिए हम देखते हैं next video. See you in the next video.